7 अक्टूबर 2023 को हमास के क्रूर हमले के बाद, जिसमें लगभग 1400 इजरायली नागरिक मारे गए, इजरायल ने हमास के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी और गाजा पर भीषण मिसाइलों और बमों से हमला कर कई इमारतों को नष्ट कर दिया और साथ ही हजारों नागरिक आबादी को मार डाला। फिलिस्तीनी अधिकारियों के अनुसार इस संघर्ष के दौरान मरने वाले फिलिस्तीनी नागरिकों की संख्या लगभग नौ सौ से अधिक है और हताहतों की संख्या हर दिन बढ़ रही है। इस्राइल हमास युद्ध ने विश्व की राय को स्पष्ट रूप से विभाजित कर दिया है। पश्चिमी देश, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान, दक्षिण कोरिया और यूक्रेन हमास आतंकवादी हमले के खिलाफ इजराइल का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन दूसरी ओर अरब देश, मोरक्को, तुर्की, दक्षिण अफ्रीका फिलिस्तीन का समर्थन कर रहे हैं और इस संघर्ष के लिए इस्राएल को जिम्मेदार ठहराया है। इजराइल का प्रारंभिक ज़मीनी आक्रमण धीमा और गुप्त था, तेजी से दौड़ने की तुलना में रेंगना अधिक था। गाजा छोटा है, लगभग तीन सौ वर्ग किलोमीटर। लेकिन इजराइल को सीमा पार करने, गाजा शहर को घेरने और उस रणनीति में आगे बढ़ने में कई दिन लग गए, जिसे देश के रक्षा मंत्री ने शिकंजा कसना कहा। यहाँ तक कि वह लड़ाई भी रुक रही है और व्हाइट हाउस के अधिकारियों ने कल कहा कि इजराइल दैनिक चार घंटे के विराम की अनुमति देने पर सहमत हो गया है ताकि नागरिक बाहर निकल सकें। इजराइल एक ऐसी योजना विकसित करने में धीमा हो गया है जो दो कठिन और प्रतिस्पर्धी लक्ष्यों को पूरा कर सकती है। सबसे पहले वह हमास को ख़त्म करना चाहता है। इजरायली सरकार 7 अक्टूबर के हमले के बाद इस समूह को अपनी सीमा पर एक असहनीय खतरे के रूप में देखती है, जिसमें अधिकारियों का कहना है कि लगभग 1400 लोग मारे गए थे। हमास इजराइल के विनाश के लिए प्रतिबद्ध है। इसके नेताओं में से एक ने हाल ही में इजराइल के नष्ट होने तक हमला जारी रखने का वादा किया था। दूसरा, इजराइल के नेताओं को अपनी अंतर्राष्ट्रीय स्थिति की रक्षा करने और अपने सहयोगियों के समर्थन को बनाए रखने की आवश्यकता है। इजराइल के हमले, जिनमें हजारों नागरिक मारे गए हैं, पहले ही उसकी प्रतिष्ठा और उसके रिश्तों को नुकसान पहुंचा चुके हैं। कई देशों ने अपने राजदूतों को वापस बुला लिया है या संयुक्त राष्ट्र में इजराइल की निंदा की है। वे कहते हैं कि इजराइल बहुत आगे बढ़ गया है और युद्ध तो अभी शुरू ही हुआ है। इजराइल ने अपने लिए कुछ बहुत कड़े लक्ष्य निर्धारित किए हैं। उसने यह नहीं कहा कि वह एक लड़ाकू शाखा के रूप में हमास को नीचा दिखाना या कम करना चाहता है, बल्कि यह कहा है कि वह हमास को ख़त्म कर देगा या कुचल देगा। ये वास्तव में बहुत कठिन कार्य है, विशेष रूप से तब जब हमास का बड़ा भाई हिजबुल्लाह ईरान द्वारा समर्थित है और ईरान स्वयं दो राष्ट्र सिद्धांत के खिलाफ है। इस युद्ध ने व्यावहारिक रूप से इजराइल, यूएई और बहरीन के बीच हुए इब्राहिम समझौते को मरणासन्न स्थिति में ला दिया है। हालांकि संयुक्त राज्य अमेरिका अभी भी इजरायल के पास अपनी दो सबसे बड़ी नौसेना संपत्तियों को तैनात करके कूटनीतिक और सैन्य रूप से प्रयास कर रहा है, ताकि युद्ध पूरे पश्चिम एशिया और उससे भी अधिक अन्य क्षेत्रों तक न फैले।
इस बीच इस्राइल ने अपने सैनिकों की सुरक्षा के लिए सावधानी बरती है। सेना ने सैकड़ों बख्तरबंद वाहनों और हजारों सैनिकों को उत्तरी गाजा में स्थानांतरित कर दिया, जिससे अनिवार्य रूप से एक विशाल सैन्य शिविर का निर्माण हुआ। यह भी समझा जाता है कि इजराइल ने लेजर डोम प्रणाली का परीक्षण किया है, जो कहीं बेहतर और परिष्कृत है और एक साथ सैकड़ों आने वाली मिसाइलों, ड्रोन और दुश्मन के विमानों को पिन पॉइंट सटीकता के साथ संभाल सकता है। इस लेजर सिस्टम को इस्राइल ने यूएसए की मदद से विकसित किया है। शायद इस खबर ने ईरान को इजराइल के खिलाफ कोई भी कठोर कार्रवाई करने से रोक दिया है और उसका पारा थोड़ा ठंडा हो गया है। इस्राइल हमास युद्ध के छत्तीसवें दिन में प्रवेश करने के साथ दोनों पक्षों में गुस्सा शांत होने की कोई संभावना नहीं है और क्षेत्र में शांति एक मृगतृष्णा प्रतीत होती है, कम से कम अब से काफी लंबे समय के लिए। इजराइल ने अपने अस्त्र गृह में एक और अस्त्र को जोड़ा है जो कि न केवल अचूक है, बल्कि बिना रुके, बिना किसी मिसाइल या गोला बारूद के दुश्मन की मिसाइलों, हवाई जहाज़ों को या ड्रोन को हवा में ही नष्ट कर सकता है। इजराइल ने लेज़र से दुश्मन के इन सारे हथियारों को हवा में ही नष्ट करने का नुस्खा खोज निकाला है। ये लेज़र सिस्टम को केवल बिना रुके बिजली की व्यवस्था चाहिए। ये लेज़र सिस्टम लेज़र डोम की तरह काम करेगा और इजराइल के दुश्मनों की ओर से दागे हुए अस्त्रों को आकाश में ही ढूंढ निकलकर उसे हवा में ही नष्ट कर देगा। ये सिस्टम इजराइल ने अमेरिका के साथ मिलकर विकसित किया है। भारत, चीन, रूस, अमेरिका, फ्रांस और इंग्लैंड भी इसी तरह के सिस्टम पर काम कर रहे हैं। ऐसा समझा जाता है कि इजराइल ने इस सिस्टम का उपयोग करके देख लिया है और ये अचूक तरह से काम करता है। शायद यही कारण है कि पश्चिम एशिया में ईरान ने जिस तरह से बहुत आक्रामक रुख अपनाया था, उसमें थोड़ी नरमी आई है। इस लेज़र डोम को अमेरिका के Arrow system, Patriot missile system और इजराइल के मौजूदा मिसाइल सिस्टम के साथ भी इसे जोड़ा जा सकता है। इस्राइल हमास युद्ध में जिस तरह से हिजबुल्लाह, हमास और ईरान के पास लाखों की संख्या में मध्यम और लंबी दूरी की मिसाइलें हैं, उसमें ये नया इजरायली लेज़र डोम कैसे काम करता है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा, किंतु इतना अवश्य है इस लेज़र डोम सिस्टम ने इजराइल को काफ़ी ताकत दी है। आज इस्राइल हमास युद्ध के छत्तीसवें दिन भी घमासान युद्ध चल रहा है। आईडीएफ ने गाजा शहर को घेर लिया है और बिना अपने सैनिकों को बड़ी मात्रा में गंवाए हुए हमास के कई लड़ाकों को मार गिराने का दावा किया है। इजराइल को हमास को पूरी तरह समाप्त करना मृग तृष्णा भी साबित हो सकता है, जब हमास एक विचारधारा बनकर पेलिस्तीनी लोगों के मन में समा जाए। ऐसी परिस्थिति में पश्चिम एशिया में शांति स्थापित होने की संभावना दूर दूर तक दिखाई नहीं देती है।